अक्सर ऐसा होता है कि मान लेते हैं कि आप मकान बनाने के लिए सोच रहे हैं, ठीक है, लेकिन उसमें क्या होता है कि कोई विवाद उत्पन्न कर देता है। अब विवाद किस प्रकार का उत्पन्न करता है कि वो चाहता है कि उसका मकान नहीं बने, किसी तरह से रुकावट जो है पैदा करने का कोशिश करता है। उस समय आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, मान लेते हैं कि कोई धारा 144 ही लगवा दिया, आप कहीं पे कंप्लेन होगा आपके खिलाफ तो उसको फिलहाल तो रोका ही जाएगा, तो धारा 144 लगाकर फिलहाल उस पर क्या कर दिया जाता है, रुकावट कर दिया जाता है। उसके बाद उसका प्रक्रिया चलेगा। अगर वो जजमेंट आपके फेवर में आता है और ज़्यादा दिन तक इसका वैलिडिटी भी नहीं होता है, दो महीना आगे डिपेंड करता है फिर कि अगर वैसा सिचुएशन है, वैसा कंडीशन है तो बढ़ाया जाता है। तो अगर ये इस तरह का समस्या उत्पन्न होता है तो आपका पहला प्रयास होना चाहिए कि आप उसका सामना करें, कि इसलिए कि जब तक आप उसका फैसला नहीं हो जाएगा तब तक आपको वो आगे कार्य वो आगे कार्य नहीं करना चाहिए। अब आप कहेंगे कि ये ठीक है, अगर मान लेते हैं विवाद बढ़ता गया, अभी फिलहाल मान लेते हैं एक तरह से अगर ठीक है धारा 144 अब जो लगेगा, मान लेते हैं वो व्यक्ति गया और जो है थाना में एफआईआर किया, या जो अनुमंडल पदाधिकारी हैं, SDO हैं, उनके पास जाके आवेदन दिया, तो अगर किसी भी प्रकार का समस्या लगा तो फिलहाल क्या करता है, धारा 144 का नोटिस कर दिया जाता है। या किसी प्रकार का अगर मारपीट का विवाद है तो धारा 107 का जो है एक तरह से नोटिस दे दिया जाता है कि ताकि वहां पर ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि कुछ ऐसी घटना ना घटे जिससे आगे चल के जो है समस्या उत्पन्न हो। अब है कि अक्सर आप देखते होंगे जो है अगर मान लेते हैं परिवार में बंटवारा नहीं होता है, कोई अपने मन से मकान जो है वो शुरू करते हैं, घर बनाना शुरू करते हैं, तो तो जो परिवार के सदस्य होते हैं अगर उनको ऐसा आपत्ति लगता है तो वो इस प्रकार से कार्य करते हैं। आज जो सवाल है, सवाल भी इसी प्रकार का है। सवाल ये कह रहे हैं कि comment यानी comment का जवाब जो है वो आ, मिलता आ, नहीं मिलता, अगर मिलता है तो बड़ी मेहरबानी होगी। बिल्कुल मिला आपको। और आज जो भी है घर जो है बना रहे हैं और मेरे चाचा जो है मुझे परेशान कर रहे हैं, उन्होंने SDO के पास, देखें कंप्लेन करने के लिए कोई व्यक्ति स्वतंत्र है, अगर आप अपने जगह पे आप सही हैं तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर वो कंप्लेन किए हैं और आपको नोटिस आ गया होगा तो अब आप जो है उसका जवाब दें, आप अपने से वहां पे भी जाके अपना जवाब जो है वो दे सकते हैं, या आप चाहें तो किसी वकील को संपर्क वकील से संपर्क कर लें। तो इसीलिए अगर मान लेते हैं किसी प्रकार का आरोप आप पर लगाया गया है तो आप जो है वहां पर अपना पक्ष रख सकते हैं। आप मकान बना रहे होंगे, आप अपनी जगह पे बना, लेकिन अगर किसी प्रकार का कोई समस्या होगा तो वो बात आप वहां रखने का प्रयास करें। लेकिन अगर इस तरह से समस्या अगर उत्पन्न होगा तो सामना तो करना पड़ेगा।
सवाल है, मेरी जमीन मेरे बड़े भैया के नाम है और हमारे बंटवारे हुए 40 साल हो गया, अब इस दुनिया में नहीं है, वह जमीन बेटे के नाम हो गई है। अब वो लड़का हमारी जमीन हमारे नाम करवा रहा है, जमीन पर कब्जा हमारा है, इसका उपाय बताएं सर। देखें, सबसे बात यहाँ पर सबसे बड़ी बात यही है कि आपकी जो जमीन है आपके बड़े भैया के नाम है, ठीक है, अगर वो जमीन खरीदा हुआ जमीन होगा तब तो आपको काफ़ी समस्या उत्पन्न होगा इसको अपने नाम पर लेने में, और इसलिए कि अगर ये ज़मीन जो है आपके भैया के नाम से जो हुआ अगर वो खरीदा हुआ, लेकिन अगर ये पैतृक संपत्ति है, बाप दादा की पिता की संपत्ति है जो आपके बड़े भैया के नाम से सिर्फ दाखिल खारिज मोटेशन कायम है, तो इसके लिए आप जो है अनुमंडल में जो है एक तरह से या जिला जो जिला के जो राजस्व के अधिकारी हैं वहां पर आप आवेदन जो है एक तरह से मोटेशन अपील के लिए कर सकते हैं, है ना। और जो पुराना जो गलत तरीके से जो मोटेशन किया है उसको वेरीफाई किया जाएगा, जांच करने के बाद अगर वो सही पाया जाएगा तो पुराना मोटेशन को रद्द करके फिर नया मोटेशन के लिए जो है अनुमति दिया जाएगा। तो ये आप करवा सकते हैं। लेकिन अगर ये खरीदा हुआ जमीन है तब तो हो गई बात कि आप उस पर दावा कर रहे हैं अपना बड़े भैया के नाम से संपत्ति है, और वो दावा करना ये प्रूफ देना कि बड़े भैया जो संपत्ति खरीदा गया वो ज्वाइंट में खरीदा गया, पारिवारिक इनकम से खरीदा गया, तो ये थोड़ा दिक्कत आपको यहाँ पर हो सकता है, इसलिए आपको इसके लिए सिविल कोर्ट ही जाना होगा। और यहाँ पर भी अगर मान लेते हैं आपका सॉल्यूशन नहीं निकलता है तो फिर आप सिविल न्यायालय से, लेकिन यहाँ पर आपका जो है मोटेशन के लिए ही सिर्फ अगर सिर्फ अगर आ, मोटेशन सिर्फ उनके नाम से गलत तरीके से हो गया तो यहाँ से भी आपका सॉल्यूशन निकल जाएगा। सवाल है सर जी, मेरे पापा ने जमीन स्टाम्प पर बेची 2008 में, खरीदने वाला पूरे पैसे अभी तक नहीं दिए, मेरे पापा शांत हो गए। 2016 में जमीन लेने वाला भी शांत हो गया, अब उसके बेटे ना तो पैसा दे रहे हैं ना जमीन वापस कर रहे हैं, क्या किया जाए? स्टाम्प वाला एग्रीमेंट कब तक मान्य है? उसकी मान्यता खत्म हो चुकी है, जमीन पे कब्जा उनका। देखिए, आप तो जमीन दूसरे को बेच, बेचने के लिए स्वतंत्र हैं, इसलिए कि जमीन सिर्फ मान लेते हैं स्टाम्प उनके पास रहने से उनके नाम नहीं होगा, तो आप बोल सकते हैं कि अगर आप पूरा पैसा नहीं देंगे तो आपका जो ये जो जमीन है वो आप किसी अन्य को बेच सकते हैं। तो सीधी सी बात है कि वो आपकी संपत्ति है, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, आप किसी को वो संपत्ति बेच सकते हैं। तो अगर मान लेते हैं कि पूरा पैसा आपको नहीं मिलता है तो आप ये बता सकते हैं उनको कि आपकी जो संपत्ति है हम किसी अन्य को बेच देते हैं अगर आप पूरा पैसा नहीं दे रहे हैं तो भविष्य में उनको ये समस्या होगा। तो इसीलिए वो ज़्यादा जो है एक तरह से ये आप कर सकते हैं अगर ऐसा समस्या नहीं कि पहला प्रयास आपको यहाँ पर हो ताकि उनको आप समझा सकें सही तरीके से कि वो पैसा दे दे और साथ में वो संपत्ति जो है उसको रजिस्ट्री भी करवा ले।
सवाल है, हेलो सर, मेरे दादा के नाम से जमीन है पर दूसरे के कब्जे में है, खतियान है, ऑनलाइन लगान भी पेमेंट करते हैं, हम लोग खे, जो है खेती करने जाते हैं तो नहीं करने देता है, कहता है कि मेरा जमीन है, उन लोग दबंग आदमी है, हम लोग के पास कुछ नहीं है, क्या करें। देखिए, अगर दादा के नाम से जमीन है, ठीक है, अगर मान लेते कब्जा दूसरा का है तो आप सिविल कोर्ट में आपको, अब वो दबंग हो जितना बड़ा आदमी हो, सिविल कोर्ट में केस फाइल करें, करना पड़ेगा उसके खिलाफ, उसको नोटिस किया जाएगा, उससे जवाब मांगा जाएगा, उसको पूछा जाएगा कि आप ये जमीन जिसका आप उपयोग कर रहे हैं ये जमीन आप कैसे प्राप्त किए। तो सीधी सी बात है, कोई कब्जाधारी क्या कह सकता है, जो कब्जा करने वाला है वो उसके लिए अपना एक अलग दलील जो है वो दे सकता है। तो इस तरह का अगर कोई भी किया हुआ है तो संपत्ति, लेकिन आपको इसके लिए अब कोर्ट जाना ही पड़ेगा और यही एक विकल्प है, आप उसके खिलाफ केस फाइल करेंगे, अपना आप टाइटल का दावा करेंगे, इसीलिए कि ये संपत्ति जो है वो आपके दादा के नाम से है। सवाल है, यदि भाई ही भाई की संपत्ति खरीदता है तो क्या संपत्ति बेचने वाले के बच्चे उस संपत्ति को वापस ले सकते हैं? देखें, बिल्कुल नहीं ले सकते हैं। आप जैसे दो भाई की संपत्ति है, अब एक भाई जो है दूसरे के यहाँ बेच देता है, तो इसलिए कि ये देखें, ये बिल्कुल एक पहला विकल्प होता है। आप अगर बहुत लोग इसको नहीं जानते हैं, लेकिन हम आपको बता दें, और इसमें सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी है, आप अगर अपने जो संपत्ति या अपना कोई भी पैतृक संपत्ति बेच रहे हैं तो उसमें, उसमें अगर आपके परिवार के लोग, आपके भाई, आपके चाचा, अगर वो खरीदार हैं तो पहला विकल्प वही होना चाहिए। अब अगर आप जो ठीक है, आप उससे अधिक कोई पैसे दे रहे हैं तो उस आधार पे आप संपत्ति जो है उनको दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये कानूनी रूप से ये नियम है कि आप अगर संपत्ति को बेच रहे हैं तो पहला विकल्प होता है परिवार का लोग, तो आप भाई भाई से संपत्ति खरीदेंगे भी तो आपको किसी प्रकार का कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगा, आगे चल के भी किसी प्रकार का कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगा, आप खरीद सकते हैं। सवाल ये पूछ रहे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मान लिए कि ए एक व्यक्ति है जिसका जमीन बी उसके जो है संबंधी है और उसे जो है यहाँ पर करके जो है यहाँ पर नसाप वगैरह जो भी है, नसाप वगैरह जो भी है, धोखे से अंगूठा जो है वो कागज पर लेकर वो क्या जमीन आ, का मालिक आ, जो है बी बन गया। देखिए सीधी सी बात है, यहाँ पर अगर धोखा दिया गया, ठीक है, तो जिस, जिसके साथ ऐसा हुआ, अभी फिलहाल क्या होता है, कोई कागजात पर सिर्फ जो है, है ना, अंगूठा लगा देने से अब होता क्या है कि अब वो ऐसा व्यक्ति है जो मान लेते हैं क्या सिग्नेचर उसको करने नहीं आ रहा था, अगर उसको सिग्नेचर करने आता है, हर जगह वो सिग्नेचर कर रहा है, तो यहाँ पे वो अंगूठा क्यों लगाएगा? तो ये भी एक पॉइंट होता है कि अक्सर अभी मान लेते हैं ठीक है, उनको अगर सिग्नेचर नहीं कर, वो अंगूठा ही लगा रहे थे, तो अंगूठा अगर लगा रहे थे तो जो कागज बनाया गया वो किस तरीके का कागज बनाया गया? कागज मान लेते हैं रजिस्ट्री जो एक तरह से किसी भी संपत्ति को अगर ट्रांसफर किया जाता है तो उसका एक प्रोसेस होता है। अगर वसीयत किया जाता है तो अगर वसीयत किया जाता है तो उसका एक प्रोसेस होता है। तो अगर मान लेते हैं सिर्फ ऐसे कोई कागज पे, स्टाम्प पेपर पे सारा बात लिखा के अंगूठा ले लिया जाए तो उससे वो संपत्ति का मालिक कभी नहीं बन पाएगा। ऐसा अगर किया गया है तो वो संपत्ति का मालिक नहीं बन, बन पाएगा। लेकिन अभी फिलहाल अगर ऐसा कर दिया गया है तो आप उसके खिलाफ धोखाधड़ी का, चार सौ बीसी का मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। अगर आप जो है यानी वे साबित करने में सफल होंगे तो उसको सजा भी हो सकता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें।